Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज है 13 जनवरी 2024। आज 13 जनवरी 2024 से 13 जनवरी 2024 के सभी करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम आज डिस्कस करेंगे। आप हमारी पीडीएफ को हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने दे दिया है। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने, ने किस देश में आयोजित अभ्यास सी ड्रैगन 24 में हिस्सा लिया है? इसका आंसर है बी, संयुक्त राज्य अमेरिका। सी ड्रैगन 24 का आयोजन यूएसए में किया गया है। यह नौसेना का अभ्यास है। इसमें भागीदार देश हैं USA, Bharat, Japan, Australia. Quad समूह में शामिल देश हैं। ये चारों देश क्वाड समूह में भी शामिल हैं, जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए और भारत। इन चारों की एक एक्सरसाइज होती है जिसे मालाबार युद्ध अभ्यास कहते हैं। इसके बाद हम आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो, स्काई स्काई ट्रैक्स के अनुसार वर्ष 2023 का विश्व का सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा कौन कौन सा है? इसका आंसर है ए, चांगी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा 2023 का पहले स्थान पर है चांगी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा सिंगापुर का है। दूसरे स्थान पर है हमाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कतर का है। तीसरे स्थान पर है हनेडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जापान का है। विश्व का सबसे खूबसूरत अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कैंपगौड़ा कैंपगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बेंगलुरु का है। इसके आगे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी ने K L I S O F C project का उद्घाटन कहाँ पर किया है? इसका आंसर है डी, लक्षद्वीप में। K L I S S F O F C का फुल फॉर्म है Kochi Lakshadweep island submarine optical fibre connection project. यह लक्षद्वीप में धीमी इंटरनेट स्पीड की समस्या को हल कर हल करेगा। इसका उद्देश्य है इंटरनेट स्पीड को 1.7 जी बी पी एस से 200 जी बी पी एस तक 100 गुना से अधिक बढ़ाने के लिए इस प्रोजेक्ट का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। परियोजना निष्पादन एजेंसी जो है वह है भारत संचार निगम लिमिटेड है। इसके आगे हम देखेंगे question number four, centre for research on energy and clean air C R E A का फुल फॉर्म है centre for research for research on energy and clean air की क्लीन एयर की रिपोर्ट के अनुसार साल 2023 का भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है?
इसका आंसर है B Byrnihat. C R E A report 2023 के अनुसार भारत के सबसे प्रदूषित शहरों में पहले स्थान पर है बर्नीहाट मेघालय का, दूसरा स्थान है बेगूसराय बिहार का, तीसरा स्थान है ग्रेटर नोएडा यूपी का, दिल्ली का स्थान आठवां है। असम के सिलचर में सबसे कम पीएम टेन स्तर दर्ज किया गया है। इसके आगे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में मलकानगिरी हवाई अड्डे का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? मलकानगिरी हवाई अड्डा हवाई अड्डा, इसका आंसर है सी उड़ीसा। उद्घाटन नवीन पटनायक द्वारा किया गया, जो यहाँ के उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं। इसके निर्माण में कुल व्यय सत्तर करोड़ रुपए लगे हुए हैं। यह इसका क्षेत्रफल जो है दो सौ तैंतीस एकड़ है। इसके आगे हम देखेंगे उड़ीसा के बारे में थोड़ा हम देखेंगे। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। उड़ीसा का गठन एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को हुआ था। यहाँ के राज्यपाल रघुवर दास हैं। मुख्यमंत्री यहाँ के नवीन पटनायक हैं। विधानसभा सीट यहाँ पे वन फोर सेवन है। लोकसभा सीट ट्वेंटी वन है। राज्यसभा सीट टेन है। उड़ीसा के दो प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान हैं, भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, दूसरा है सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान। इसके बाद हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर छः, नवें एशियाई नवें एशियाई शीतकालीन खेलों का शुभंकर क्या है? इसका आंसर है ए बिन बिन और नीनी। नवे नवा एशियाई खेल एशियाई शीतकालीन खेल 2025, इसका शुभंकर है बिन बिन और नीनी। आधिकारिक स्लोगन इसका है dream of winter love among Asia. आधिकारिक प्रतीक है ब्रेक ब्रेक थ्रू। आयोजन इसका हार्बिन चीन में होगा। कब से कब तक चलेगा? यह 25 फरवरी से 9 मार्च तक यह खेल चलेगा। इसके आगे हम देखेंगे दो हज़ार उनतीस में एशियाई शीतकालीन खेल का मेज़बानी सऊदी अरब करेगा। भविष्य में खेले जाने वाले ओलंपिक खेल, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल में पहला है 2024 में पेरिस में खेला जाएगा, 2028 में लॉस एंजल्स यूएसए में खेला जाएगा, 2032 में ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा। शीतकालीन ओलंपिक खेल 2026 में मिलान और कोर्टिना इटली में खेला जाएगा। ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक खेल का आयोजन डकार डकार सेनेगल में होगा। इसके बाद एशियाई खेल एशियाई खेल का आयोजन 2026 में आइची नागोया जापान में होगा। 2030 में कतर दोहा में होगा। 2034 में रियाद सऊदी अरब में होगा। इसके आगे हम देखेंगे संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है ए शीलवर्धन सिंह को।
सीआईएसएफ के पूर्व महानिदेशक शीलवर्धन सिंह को यूपीएससी यूपीएससी के नए सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। ये 1986 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। यूपीएससी के वर्तमान अध्यक्ष डॉक्टर मनोज सोनी जी हैं। संघ लो, लोक सेवा आयोग भारत के संविधान द्वारा स्थापित एक संवैधानिक निकाय है, जो संविधान के भाग संविधान के भाग 14 के अंतर्गत आता है। 14 के अंतर्गत अनुच्छेद 315 से लेकर अनुच्छेद 323 के अंतर्गत आता है। राष्ट्रपति अध्यक्ष और अन्य सदस्यों को नियुक्त करता है और राष्ट्रपति के द्वारा ही अध्यक्ष और अन्य सदस्यों को हटाया जाता है। आयोग में अध्यक्ष सहित कुल नौ सौ ग्यारह सदस्य होते हैं। प्रत्येक सदस्य छः साल तक या पैंसठ वर्ष की आयु तक पहुँचने तक सेवा करता है। इसके आगे हम देखेंगे आठवां क्वेश्चन, उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए इंडियन ऑफ द ईयर 2023 का पुरस्कार किसे दिया गया है? इसका आंसर है डी, केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने इसरो को उत्कृष्ट उपलब्धि श्रेणी में वर्ष 2023 के लिए Indian of the year award दिया है। यह पुरस्कार इसरो के अध्यक्ष इसरो के अध्यक्ष डॉक्टर एस सोमनाथ सोमनाथ को और चंद्रयान थ्री के परियोजना निदेशक पी वीरमुथुवेल को दिया गया है। इंडियन ऑफ द ईयर एक राष्ट्रीय इंडियन ऑफ द ईयर एक राष्ट्रीय टीवी राष्ट्रीय टीवी चैनल है। राष्ट्रीय TV channel C N N news twenty eight द्वारा आरंभ किया गया था। इसके बाद हम देखेंगे इंडियन ऑफ द ईयर 2023 के विजेता शाहरुख खान, बॉलीवुड अभिनेता। व्यापार के क्षेत्र में दिनेश खारा को दिया गया, जो एसबीआई के अध्यक्ष हैं। विशेष उल्लेख में उत्तरकाशी के नायकों को दिया गया। सामाजिक परिवर्तन के क्षेत्र में रवि कन्नन को दिया गया। खेल के क्षेत्र में नीरज चोपड़ा को दिया गया। उभरते खेल के खेल सितारे के रूप में रमेश बाबू प्रज्ञानंद शतरंज के ग्रैंड मास्टर को दिया गया। मनोरंजन के क्षेत्र में मणि रत्नम को दिया गया, जो निर्देशक हैं। जलवायु योद्धा जलवायु योद्धा अरुण कृष्णमूर्ति और बालू मर्दा थिमक्का को दिया गया। इसके आगे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह कब से कब तक मनाया जाएगा? इसका आंसर है सी, ग्यारह से सत्रह जनवरी। हर साल ग्यारह से सत्रह जनवरी तक राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाया जाता है। यह सप्ताह लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए यह सप्ताह लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। इसकी थीम है सड़क सुरक्षा नायक बने। राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह को सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जाता है।
पहली बार राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह उन्नीस सौ नवासी में मनाया गया था। इसके आगे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेन। बारह जनवरी 2024 को डीआरडीओ ने new generation Akash missile, new generation Akash missile का परीक्षण कहाँ किया है? इसका आंसर है A, Chandipur, Orissa. New generation Akash missile DRDO के द्वारा विकसित की गई है। यह एक मध्यम दूरी की व सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल रक्षा प्रणाली है। भारत का मिसाइल कार्यक्रम का नाम है IGMDP, integrated guided missile development programme. इसकी शुरुआत उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। इसका उद्देश्य है मिसाइल प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता हासिल करना। इसके अंतर्गत पांच प्रकार की मिसाइलें बनाने का लक्ष्य रखा गया है। पृथ्वी पहला है पृथ्वी, पृथ्वी सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल है। अग्नि, अग्नि जो है सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल है। त्रिशूल सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। नाग जो है तीसरी पीढ़ी का टैंक भेदी मिसाइल है जो फायर एंड फॉरगेट पर आधारित है, दागो और भूल जाओ पर आधारित है। और आकाश जो है सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। इस प्रकार से आज के करंट अफेयर्स को हमने डिस्कस कर लिया। आप इस पीडीएफ को हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक शेयर कर सकते हैं। Thank you.